Hello and welcome to online school India for library science. एक बार फिर से आप सभी का online school India for library science में जोरदार स्वागत है दोस्तों। मैं आपका दोस्त Sumer Singh Kachhawa, Eklavya model residential school की आने वाली जो Vacancy में जो भी विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं उन सभी का इस क्लास में जोरदार स्वागत है दोस्तों। तो एकलव्य मॉडल जो रेजिडेंशियल स्कूल है जिसके अंदर बहुत जल्द आपको Vacancy देखने को मिलेगी, तो आपको आज एक ऐसा टॉपिक पढ़ाने जा रहा हूं जिसका नाम है DELNET। देखिए दोस्तों, DELNET जो है एक नेटवर्क से जुड़ा हुआ है। DELNET हमारे इंडिया का एक नेटवर्क है, क्योंकि ये टॉपिक जो है आपकी जो यूनिट फोर होती है, जैसा कि आप सबको पता है कि आपके Syllabus को, आपके बीलिप लेवल के Syllabus को पांच पार्ट में डिवाइड किया है। इसमें पार्ट वन होता है foundation of library science, part two होता है नॉलेज ऑर्गेनाइजेशन जिसके अंदर यूनिवर्स ऑफ नॉलेज, क्लासिफिकेशन और कैटलॉगिंग होता है। पार्ट थ्री होता है लाइब्रेरी मैनेजमेंट और पार्ट फोर होता है पार्ट फोर होता है रेफरेंस सर्विस और इंफॉर्मेशन सर्विस या रेफरेंस सोर्स या इंफॉर्मेशन सोर्स भी कहते हैं। तो आज ये जो टॉपिक आज हम पढ़ने जा रहे हैं DELNET, ये आपके इंफॉर्मेशन सर्विस या इंफॉर्मेशन सोर्स से जुड़ा हुआ है। तो आइए इस क्लास को शुरुआत करते हैं। बहुत शानदार है ये एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल की पहली क्लास है। उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत अच्छी लगेगी। इस क्लास को शुरू करने से पहले आप सभी को मैं यही कहना चाहता हूँ, अपने हाथों में रजिस्टर ले लीजिए और रजिस्टर के साथ साथ अपने पेन ले लीजिए और साथ साथ मेरे साथ साथ आप नोट्स बनाना शुरू कर दीजिए। एक बार जब आप DELNET टॉपिक का जब आप रजिस्टर में नोट्स बना लोगे ना, तो जब उसके बाद आप रिवीजन करोगे तो बहुत मजा आएगा आपको पढ़ने के लिए। जिंदगी में एक बार ही नोट्स बनाना होता है, लेकिन बार बार रिवीजन करने से आपको LIBRARY SCIENCE और ज़्यादा अच्छी लगने लगेगी। क्योंकि जो नए विद्यार्थी हैं उन लोगों के लिए शुरुआत में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द जो स्टूडेंट्स होते हैं LIBRARY SCIENCE में वो डिस्टेंस एजुकेशन यूनिवर्सिटी से डिग्री, डिप्लोमा या मास्टर डिग्री प्राप्त कर लेते तो हैं, लेकिन उनको जितना नॉलेज होना चाहिए उतना नॉलेज नहीं हो पाता है। तो देखिए दोस्तों, आइए शुरुआत कीजिए। इस क्लास को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमें कमेंट जरूर कीजिए। जो भी विद्यार्थी इस क्लास को देख रहे हैं, इस क्लास की जो पीडीएफ है, जो टॉपिक मैं पढ़ा रहा हूं आपको, इस क्लास की जो पीडीएफ है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएगी। जो भी हमारा जो टॉपिक है, इस टॉपिक की जो पीडीएफ है वो हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, जिसका नाम है OSI for library science. इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आने वाले समय में LIBRARY SCIENCE से संबंधित हर छोटी मोटी वैकेंसी आपको इस टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। और अगर आपको मुझसे बात करनी है तो eight nine four nine double nine two three six one इस पर कभी भी कॉल कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, आपके Syllabus को पांच पार्ट में डिवाइड किया है, जिसमें पार्ट फाइव जो होता है, पार्ट फाइव जिसे अपन क्या कहते हैं, रेफरेंस सर्विस भी कहते हैं, या फिर इंफॉर्मेशन सर्विस, या फिर हम कह सकते हैं इंफॉर्मेशन सोर्स भी कह सकते हैं। तो ये ध्यान रखना, कम्युनिटी इंफॉर्मेशन सर्विस या इंफॉर्मेशन सोर्स होता है, ये चौथा पार्ट होता है दोस्तों आपका, ठीक है ना भाई। और पांचवा जो पार्ट होता है आपके कंप्यूटर और बेसिक। तो ये आपके eklavya model school library, eklavya model residential school का जो Syllabus है, इस Syllabus के अंदर आपको पांच पार्ट है। हालांकि केवीएस और इसका Syllabus लगभग सेम रहेगा, कुछ टॉपिक हो सकता है बढ़ा सकते हैं, ध्यान रखना। एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल में कुछ टॉपिक बढ़ा सकते हैं। आज हम जो टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं वो टॉपिक हम शुरू करने जा रहे हैं वो है national information system and network, के राष्ट्रीय सूचना जो इंडिया के अंदर कौन-कौन से इंफॉर्मेशन सिस्टम और नेटवर्क है उसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। उसमें निस्केयर भी है, डेसीडॉक भी है, सैंडॉक भी है, इनवीएस है, इनफ्लिपनेट भी है। लेकिन आज हम इनमें से कौन सा नेटवर्क पढ़ने जा रहे हैं, जो है DELNET पढ़ने जा रहे हैं। तो जो भी विद्यार्थी एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल की तैयारी कर रहे हैं, मैं आपको बताना चाहता हूं ये सारे इंफॉर्मेशन नेटवर्क आपको पढ़ने पड़ेंगे। ये तो अभी नेशनल है, नेशनल के बाद ध्यान रखना है इंटरनेशनल नेटवर्क सिस्टम भी अपन को पढ़ने पड़ेंगे। तो इन सबको अलग-अलग से हमें पढ़ना होता है, ठीक है ना भाई। ये सारे जो अलग-अलग से नेटवर्क है, लेकिन आज हम जो इनमें से इतने सारे नेशनल नेटवर्क है, लेकिन इनमें से आज हम पढ़ने जा रहे हैं DELNET के बारे में। ये सारे जो नेटवर्क है ये इंडिया के नेटवर्क है और इनमें से कहीं ना कहीं इन नेटवर्क में से दो या चार सवाल हमेशा परीक्षा के अंदर पूछे जाते हैं। ये निस्केयर अलग नेटवर्क हो गया, डेसीडॉक हो गया, ठीक है ना भाई, ये इंफॉर्मेशन सिस्टम है, बा ये एनकेएन हो गया। लेकिन आज हम पढ़ने जा रहे हैं कौन सा नेटवर्क दोस्तों, DELNET network, ठीक है ना भाई। तो आपके Syllabus को पांच भागों में बांटा गया, जिसमें चौथा पार्ट आपका रेफरेंस और इंफॉर्मेशन सर्विस का रहेगा।
ठीक है। उसके बाद हमारे कोर्स में इंटरनेट, इंटरनेशनल नेटवर्क भी है, कंसोर्टियम भी है, ये सारे जो टॉपिक होते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है इसका नाम है DELNET। क्या नाम है दोस्तों? DELNET। तो सबसे पहले आपका पहला सवाल यही बनेगा कि what is the full form of DELNET. तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों DELNET की फुल फॉर्म क्या होती है? डेवलपिंग लाइब्रेरी नेटवर्क। क्या होती है दोस्तों? डेवलपिंग लाइब्रेरी नेटवर्क होती है। ये पहला सवाल और ये इंपॉर्टेंट है और कई बार परीक्षा के अंदर पूछा भी जाता है कि DELNET की फुल फॉर्म क्या है। तो DELNET को डेवलप्ड, डेवलप्ड का मतलब क्या हो गया दोस्तों? विकसित करना। इस DELNET को विकसित किया गया था, कब विकसित किया गया था? 1988 में। ये आपका दूसरा सवाल बन गया। और तीसरा है DELNET को सपोर्ट किया जाता है, सपोर्ट करना या फिर कई बार अंग्रेजी में स्पॉन्सर भी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? स्पॉन्सर्ड। तो DELNET को स्पॉन्सर किया जाता है किसके द्वारा भाई? निसाद के द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? निसाद के द्वारा DELNET को स्पॉन्सर किया जाता है। और निक, निक का मतलब होता है नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर, और निक के द्वारा इसको प्रमोट किया जाता है। क्या किया जाता है दोस्तों? प्रमोट किया जाता है। तो परीक्षा के अंदर सवाल क्या आएगा? तो ध्यान रखना है परीक्षा के अंदर पहला तो सवाल आएगा आपके कि full form of, full form of DELNET. पहला सवाल आपके परीक्षा के अंदर देखने को मिलेगा कि DELNET की फुल फॉर्म क्या होती है। दूसरा सवाल आपको ये बनेगा कि DELNET को कब डेवलप किया गया था, तो कब डेवलप किया गया था? 1988 में। और तीसरा सवाल बनेगा कि DELNET को सपोर्ट किसके द्वारा किया जाता है, या तो परीक्षा में आएगा सपोर्टेड बाय या फिर बना जाएगा स्पॉन्सर्ड, स्पॉन्सर्ड बाय। तो ध्यान रखना DELNET को स्पॉन्सर या सपोर्ट किसके द्वारा किया जाता है दोस्तों? निसाद के द्वारा। और एक सवाल ये आता है कि DELNET को प्रमोट किसके द्वारा किया जाता है? प्रमोट, ध्यान रखना, तो ध्यान रखना प्रमोट किया जाता है निक के द्वारा, NIC। किसके द्वारा दोस्तों? निक के द्वारा। ठीक है दोस्तों, तो सवाल बनने के तरीका मैं आपको बता रहा हूं। पहला सवाल बनेगा what is the full form of DELNET. DELNET की फुल फॉर्म क्या है? तो DELNET की फुल फॉर्म हो गई आपके डेवलपिंग लाइब्रेरी नेटवर्क। पहला सवाल ये बनेगा डेवलप, डेवलपिंग लाइब्रेरी नेटवर्क हो गया, ठीक है, डेवलपिंग लाइब्रेरी नेटवर्क। दूसरा सवाल है DELNET की स्थापना कब हुई? तो DELNET की स्थापना हो गई 1988 में।
तीसरा सवाल ये बनेगा, DELNET को सपोर्ट और स्पॉन्सर्ड बाय। कई जगह परीक्षा के अंदर मैंने देखा, आज ही देखा था राजस्थान के अंदर जो है एक पेपर था 2016 के अंदर, उस सवाल में पूछा गया था कि DELNET was sponsored by, DELNET को स्पॉन्सर्ड किया जाता किसके द्वारा? निषाद के द्वारा, और कई जगह सपोर्ट है, तो सपोर्ट DELNET को सपोर्ट और स्पॉन्सर किसके द्वारा किया जाता है? निषाद के द्वारा। सपोर्ट और स्पॉन्सर, सपोर्ट और सपोर्ट और स्पॉन्सर का मतलब क्या होता है? इसको वित्तीय सहायता कौन प्रदान करता है? तो ध्यान रखना, DELNET को फाइनेंशियल सपोर्ट कौन करता है भाई? तो फाइनेंशियल सपोर्ट करता है निषाद, ठीक है ना भाई। दोस्तों निषाद की फुल फॉर्म पता है आपको? निषाद की फुल फॉर्म होती है national national information national information system for for science and technology. इसकी फुल फॉर्म क्या होती है दोस्तों? National information system for science and technology. ये क्या होती है भाई? निषाद की जो है फुल फॉर्म होती है। और निषाद की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ सतहत्तर में। निषाद की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ सतहत्तर में निषाद की स्थापना की गई थी, ठीक है दोस्तों। तो ध्यान रखना है, DELNET को सपोर्ट और स्पॉन्सर निषाद के द्वारा की जाती है। और एक सवाल ये भी बनता है कि निषाद की फुल फॉर्म क्या होती है? निषाद की फुल फॉर्म होती है national information system for science and technology. और निषाद की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ सतहत्तर में हुई थी। कब हुई थी? सतहत्तर में, नाइनटीन सेवेंटी सेवन में। और DELNET को प्रमोट किया जाता है, तो अब वर्तमान में इसको प्रमोट किया जाता है निक के द्वारा। और निक की फुल फॉर्म क्या हो गई? एनआईसी। निक की फुल फॉर्म होती है नेशनल इंफॉर्मेटिक्स। ध्यान रखना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। वहां परीक्षा के अंदर इंफॉर्मेशन भी दिया हुआ होगा, इंफॉर्मेशन नहीं होगा, तो ध्यान रखना निक की फुल फॉर्म होती है नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर। ये क्या होती है? एनआईसी की फुल फॉर्म होती है। और एनआईसी की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ छिहत्तर में हुई थी। कब हुई थी दोस्तों? उन्नीस सौ छिहत्तर में हुई थी। तो आपको इस तरीके से ध्यान रखना, सवाल कैसे भी बन सकता है आपको जो है कंफ्यूज करने के लिए, इसलिए आपको किसी प्रकार का कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है दोस्तों। तो आ, जो है DELNET को सपोर्ट किया जाता है निषाद और निक को हमेशा किया जाता है, निक के द्वारा प्रमोट किया जाता है। तो डेवलपिंग लाइब्रेरी नेटवर्क DELNET की स्थापना मूल रूप से दिल्ली पुस्तकालय नेटवर्क के रूप में जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी में भारत अंतर्राष्ट्रीय केंद्र में निशात और एनआईसी के सहयोग से की गई थी। तो आपको बता दूं कि इस डेलनेट का पुराना नाम क्या था? तो डेलनेट का पुराना नाम था दिल्ली लाइब्रेरी नेटवर्क। क्या नाम था भाई? दिल्ली लाइब्रेरी नेटवर्क। जब डेलनेट की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ अट्ठासी में, तो डेलनेट सॉरी डेलनेट की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ अट्ठासी में, तो उस समय स्थापना के समय डेलनेट का क्या नाम था? दिल्ली लाइब्रेरी नेटवर्क था। लेकिन वर्तमान में डेलनेट का क्या नाम है? डेवलपिंग लाइब्रेरी नेटवर्क। ये नाम कब चेंज हुआ है आगे हम पढ़ेंगे, ध्यान रखना, ठीक है दोस्तों। तो उन्नीस सौ अट्ठासी में भारत अंतर्राष्ट्रीय केंद्र में निशात और एनआईसी के सहयोग से की गई। इसे उन्नीस सौ बानवे में पंजीकृत किया गया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, या लोग बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है ना। डेलनेट की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी में हुई थी, लेकिन इसको रजिस्टर्ड किया गया था, इसको रजिस्टर्ड किया गया था 1992 में, इसको रजिस्टर्ड किया गया था। 13 सितंबर 2000 को, वेरी इंपॉर्टेंट, 13 सितंबर 2000 को एक सोसाइटी के रूप में इसका नाम दिल्ली लाइब्रेरी नेटवर्क से बदलकर डेवलपिंग लाइब्रेरी नेटवर्क कर दिया गया था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। जब डेलनेट की स्थापना की गई उन्नीस सौ अट्ठासी में, तो डेलनेट का नाम था दिल्ली लाइब्रेरी नेटवर्क था। लेकिन 13 सितंबर 2000 को यह सवाल बनता है परीक्षा के अंदर कि डेलनेट का नाम दिल्ली लाइब्रेरी नेटवर्क से डेवलपिंग लाइब्रेरी नेटवर्क कब कर दिया था, तो ध्यान रखना 13 सितंबर 2000 को दिल्ली लाइब्रेरी नेटवर्क से इसका नाम बदलकर वर्तमान में डेवलप लाइब्रेरी नेटवर्क कर दिया गया था। कब किया था? सन 13 सितंबर 2000 को कर दिया गया था। और इस क्लास के माध्यम से मैं ये कहना चाहता हूं दोस्तों, अगर आप हिंदी मीडियम के विद्यार्थी हैं तो आप हिंदी मीडियम में कंटेंट लिखिए, और इंग्लिश मीडियम वाले आप इंग्लिश मीडियम में कंटेंट लिख सकते हैं। लेकिन स्पेशली हिंदी मीडियम के वाले बच्चों को मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपको हिंदी में कहीं जगह कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप ज़रूर इंग्लिश ज़रूर साथ साथ पढ़िए। देखिए, LIBRARY SCIENCE एक टेक्निकल सब्जेक्ट है और LIBRARY SCIENCE LIBRARY SCIENCE के जो आने वाला जो कंपटीशन है, एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल है, जिसकी विज्ञप्ति जो संभावित महीना मैंने कल भी बताया था, कल एक पूरी डिटेल दी थी वीडियो पे, तो संभावित महीना आपका अक्टूबर नवंबर है, जिसके अंदर 740 पोस्टें आने की संभावना है। तो ध्यान रखना, ये आपके Syllabus का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। ये जो है नेशनल इंफॉर्मेशन सिस्टम और नेटवर्क में आपका बहुत सारे नेटवर्क है, हम सारे नेटवर्क पढ़ेंगे, लेकिन पहला आज हमारी जो पहली क्लास है इसकी डेलनेट के बारे में पढ़ रहे हैं। तो हिंदी मीडियम वाले हिंदी में नोट्स बनाइए और इंग्लिश मीडियम वाले इंग्लिश में नोट्स बनाइए आप दोस्तों, ठीक है।
तो developing library network DELNET was establish originally as Delhi library network in January 1988। इसकी स्थापना 1988 में हुई at India International Centre with the support of NISAT, NISAT के सपोर्ट से एंड एनआईसी, एनआईसी के सपोर्ट से ये हो गया था। And it was registered as a society in 1992, very important. और इसका, इसका रजिस्ट्रेशन कब हुआ था? स्थापना 1988 में हुई, लेकिन इसका रजिस्ट्रेशन कब हुआ था? 1992 में। ऑन सितंबर 13 2000 और 13 सितंबर 2000 को द नेम वाज चेंज और नाम बदल दिया गया था from Delhi library network to developing library network. Delhi library network से सन 2000 में इसका नाम डेवलपिंग लाइब्रेरी नेटवर्क कर दिया गया है। अब देखिए हमने एक छोटा सा टॉपिक शुरू किया, सवाल कैसे बनेंगे। पहला सवाल बनेगा कि स्थापना के समय DELNET का क्या नाम था, तो आंसर होगा दिल्ली लाइब्रेरी नेटवर्क। दूसरा, DELNET की स्थापना कब की गई, तो DELNET की स्थापना की गई 1988 में। तीसरा, DELNET का रजिस्ट्रेशन कब हुआ, तो DELNET का रजिस्ट्रेशन हुआ था 1992 में, उन्नीस सौ बानवे में। तीसरा सवाल है दिल्ली लाइब्रेरी नेटवर्क से इसका नाम डेवलपिंग लाइब्रेरी नेटवर्क कब हो गया था, 13 सितंबर 2000 को हो गया था। चौथा सवाल, इसको जो है DELNET को सपोर्ट किसके द्वारा किया जाता है, DELNET को सपोर्ट किया जाता है निसात और निक के द्वारा, एनआईसी के द्वारा किया जाता है दोस्तों। तो पांच छह क्वेश्चन आपके इसके इस तरीके से बन जाते हैं। इस क्लास को लगातार देखना, आप लास्ट तक देखना, क्योंकि लास्ट में इस टॉपिक से हम 10-12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे, जिसका आंसर आपको लाइव क्लास में, इस क्लास में आपको बताना है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये चीज ध्यान रखना। उसके बाद सबसे पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि who is the present director of DELNET. DELNET का जो है वर्तमान निर्देशक कौन है? प्रेजेंट का मतलब क्या हो गया? वर्तमान, और डायरेक्टर का मतलब क्या हो गया दोस्तों? निर्देशक। क्या हो गया दोस्तों? निर्देशक। तो DELNET का जो वर्तमान निर्देशक कौन है? तो वर्तमान निर्देशक है doctor Sangeeta Kaul. Very important question है, ध्यान रखना। तो वर्तमान में DELNET का डायरेक्टर कौन है भाई? तो DELNET का डायरेक्टर है संगीता कौल है, ध्यान रखना। मतलब आप कंटेंट को इस तरीके से पढ़ो। देखिए हमने इस बार Syllabus के अंदर एक सिस्टम किया है, पूरा कंटेंट अपडेट कर रहे हैं, क्योंकि केवीएस के दौरान क्या हुआ था पता है आपको? केवीएस के दौरान जब पेपर आया था, उस पेपर देखकर हमें लगा कि कहीं ना कहीं कंटेंट को बहुत ज़्यादा अपडेट करने की जरूरत है, इसलिए हमने डिसाइड किया था कि पूरा कंटेंट को अपडेट किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो अपडेट करते समय हमने ये देखा है कि आजकल जो क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा डीपली पूछे जा रहे हैं, इसलिए इस बार हमने हर एक पूरा कंटेंट में वीडियो, वीडियो के नीचे पीडीएफ और पीडीएफ के नीचे हमने टेस्ट दिया है। इससे क्या होता है कि जब पीडीएफ से पहले वो कंटेंट लिखता है तो 20% याद हो जाता है, फिर आराम लिखने के बाद उसके पास पेन और रजिस्टर रहता है, पढ़ते समय उसका पूरा जो कॉन्सेंट्रेट है केवल उसकी चीज़ों को समझने के लिए होता है दोस्तों। ठीक है, ध्यान रखना। तो वर्तमान डायरेक्टर कौन है? डॉक्टर संगीता कौल है। ये बेंगलोर, हैदराबाद और पुणे में तीन समन्वय इकाइयों के साथ काम करता है और DELNET का मुख्यालय कहाँ पर है भाई? नई दिल्ली में है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। तो ध्यान रखना ये DELNET जो है और भी जगह काम करता है। तो it operates with three coordination units at Bangalore, दूसरा हैदराबाद और तीसरा Pune. And the headquarter of DELNET is in New Delhi. Very important. अगला क्वेश्चन यही बनेगा आपके कि where is the headquarter of New Delhi, sorry where is the headquarter of DELNET, कि DELNET का मुख्यालय कहाँ पर है? तो DELNET का मुख्यालय कहाँ पर है दोस्तों? नई दिल्ली के अंदर स्थित है। कहाँ पर है दोस्तों? नई दिल्ली के अंदर स्थित है। ठीक है, इसे उन्नीस सौ बानवे में सोसाइटी पंजीकरण अधिनियम 1860 के तहत पंजीकृत किया गया था। तो इसका रजिस्ट्रेशन तो उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, लेकिन कौन से एक्ट, कौन से एक्ट के तहत हुआ था? It was registered, ये तो सबको पता है, इसका रजिस्ट्रेशन उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। सवाल ये भी बन सकता है कौन से एक्ट के तहत, तो ध्यान रखना अंडर सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860। तो रजिस्ट्रेशन एक्ट जो है 1860 वाला जो रजिस्ट्रेशन एक्ट है उसके तहत इसकी स्थापना हुई। और कब हुई थी रवि, रजिस्ट्रेशन कब हुआ था? 1992 में। तो ध्यान रखना स्थापना तो हो गई थी 1988 में, लेकिन इसका रजिस्ट्रेशन 1992 में हुआ था। ठीक है दोस्तों, अब हम जो ध्यान रखना DELNET से संबंधित एक एनुअल कन्वेंशन के बारे में बात कर रहे हैं। ठीक है ना भाई, annual, annual convention, annual convention का मतलब हिंदी में होता है वार्षिक सम्मेलन। क्या होता है दोस्तों? वार्षिक सम्मेलन होता है। तो ये कई बार परीक्षा के अंदर पूछा जाता है कि DELNET के द्वारा, DELNET का एक नियमित रूप से हर साल एक वार्षिक सम्मेलन होता है, एक नेशनल कन्वेंशन होता है रेगुलर। तो ये national convention regularly organise by DELNET, DELNET के द्वारा नियमित रूप से हर साल जो एक वार्षिक सम्मेलन आयोजित किया जाता है, उस वार्षिक सम्मेलन का नाम क्या है दोस्तों? नेकलिन। क्या नाम है दोस्तों? नेकलिन, जिसकी फुल फॉर्म क्या होती है? एन का मतलब हो गया national conventional on knowledge library and information networking. इसका फुल फॉर्म क्या है?
National convention on knowledge library and information networking. तो ये नेकलिन क्या है? एक DELNET का क्या है दोस्तों, एनुअल कन्वेंशनल है। ये उन्नीस सौ अंठानवे से, ठीक है ना भाई, नेकलिन की शुरुआत कब हुई थी? 1998 से। ये उन्नीस सौ अंठानवे से DELNET द्वारा आयोजित एक वार्षिक सम्मेलन है। मैंने अभी बताया था क्या दोस्तों, ये नेकलिन क्या है, N A C L I N, ये एक वार्षिक सम्मेलन है जिस किसके द्वारा शुरू किया गया था, ये ध्यान रखना, DELNET के द्वारा शुरू किया गया था, 1998 से शुरू किया गया था। इंडिया इंटरनेशनल सेंटर में यह पहला सम्मेलन हुआ था उन्नीस सौ अंठानवे में। कहाँ पर सम्मेलन हुआ था? इंडिया इंटरनेशनल में पहला सम्मेलन हुआ था, और जो कहाँ पर है भाई, नई दिल्ली के अंदर है। तो it is an annual convention, ये एक वार्षिक सम्मेलन है जिसको ऑर्गेनाइज किया जाता है किसके द्वारा, DELNET के द्वारा। और कब से ऑर्गेनाइज किया जा रहा है? सिंस 1998 से। फर्स्ट कन्वेंशन और पहला जो सम्मेलन है at India International Centre IIC New Delhi में जो फर्स्ट कन्वेंशन हुआ था, कब हुआ था? 1998 में, उन्नीस सौ अंठानवे में जो है पहला कन्वेंशनल हुआ था नेकलिन का। ठीक है दोस्तों, उसके बाद नेकलिन 2018 का आयोजन 4-6 अक्टूबर से GITAM विश्वविद्यालय विशाखापट्टनम में किया गया था। तो ध्यान रखना 2018 में नेकलिन का जो है 21वां, कितना भाई, 21वां सम्मेलन कहाँ पर हुआ था? 21वां सम्मेलन हुआ था जो है विशाखापट्टनम GITAM विश्वविद्यालय में हुआ था। और नेकलिन का उन 2019 में 22वां, तो 2019 में जो 22वां सम्मेलन है, कितना है भाई, 22वां सम्मेलन है का आयोजन 18 से 20 सितंबर 2019 को होटल शौर्यगढ़ रिजॉर्ट उदयपुर राजस्थान में किया गया था। कब किया गया था भाई? जो है 2022 में। तो 18 वाला जो, क्योंकि नेकलिन जो एक वार्षिक जो है सम्मेलन है, हर साल में एक बार ये हमेशा होता है नेकलिन जो वार्षिक सम्मेलन जो DELNET के द्वारा आयोजित होता है। तो ध्यान रखना 2018 में ये 21वां था, 2019 में क्या था भाई, 22वां था। 21वां जो है वो कहाँ पर हुआ था? विशाखापट्टनम GITAM university में हुआ था। और उन्नीस दो हज़ार उन्नीस में 22वां जो कहाँ पर हुआ था भाई, उदयपुर राजस्थान में हुआ था, होटल शौर्यगढ़ रिजॉर्ट में हुआ था। लेकिन 2020, 2021 और 2022, क्योंकि 20 में कोरोना आ गया था, कोरोना की वजह से फिर ये जो वार्षिक वार्षिक सम्मेलन है, ये क्या शुरू हो गया दोस्तों? वर्चुअल हो गया था। क्या हो गया दोस्तों? वर्चुअल शुरू हो गया था। ठीक है दोस्तों, क्योंकि 20 में कोरोना आ गया था, तो 20 के बाद जो है 20, 21, 22, ये उसके बाद फिर ये जो है नेक, नेकलिन जो वार्षिक सम्मेलन है, एनुअल कन्वेंशन है, ये उसके बाद जो है ये वर्चुअल ही शुरू हो गया था, ऑनलाइन ही शुरू हो गया था। ठीक है दोस्तों, NECLiN 2018 was organized from 4 से 5 October at GITAM University Visakhapatnam and NECLiN 2019 2020 was organized from 18 to 80, uh, 20 September 2019 at Hotel Shauryagarh Resort Udaipur Rajasthan के अंदर हुआ था। ठीक है दोस्तों, तो ध्यान रखना है, नेकलिन का सवाल हमेशा परीक्षा में पूछा जाता है। NECLiN is a annual conventional regularly organised by DELNET. DELNET के द्वारा इसे नियमित ऑर्गेनाइज किया जाता है। ठीक है, फिर उसके बाद हम बात करते हैं, इसके बाद इसे, इसे का मतलब होता है डेलनेट को, इसे राष्ट्रीय सूचना विज्ञान एनआईसी जिसे हम कहते हैं, केंद्रीय सूचना प्रायोगिक विभाग, संचार और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, भारत सरकार और सांस्कृतिक मंत्रालय भारत सरकार द्वारा समर्थित किया जाता है। और उसके बाद इसको और भी जो है डेलनेट को जो है बहुत सारे जो और भी छोटे मोटे जो इंस्टीट्यूट है, छोटे मोटे जो सेंटर है, उनके द्वारा उनको सपोर्ट किया जाता है। तो it was supported by National Informatics Centre, ये तो पता चल गया भाई, अभी हमने पढ़ा था एनआईसी। उसके बाद दूसरा है डिपार्टमेंट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, तीसरा है Ministry of Communication and Information Technology, और चौथा है Government of India and the Ministry of Culture, Government of India. इन सभी के द्वारा डेलनेट को सपोर्ट किया जा रहा है दोस्तों। अब हम और डेलनेट के बारे में पढ़ते हैं कि इन सेवाओं के अलावा जो इतने सारे सर्विसेज है डेलनेट के, इन सेवाओं के अलावा डेलनेट कुछ उपयोगी सॉफ्टवेयर उत्पाद भी प्रदान करता है। कि apart from this service DELNET provide some useful software. DELNET के द्वारा कुछ जो है यूजफुल सॉफ्टवेयर का भी विकास किया जाता है, प्रोडक्ट्स नेमली जिसका नाम है। तो डेलनेट के द्वारा कुछ सॉफ्टवेयर का भी डेवलप किया जाता है, जिसमें पहला क्या है भाई, डेल्सिस। क्या नाम है दोस्तों पहला? तो डेल्सिस। तो डेल्सिस है क्या? तो ध्यान रखना, डेल्सिस एक पावरफुल लाइब्रेरी नेटवर्किंग सॉफ्टवेयर है। तो परीक्षा के अंदर सवाल पूछा जाता है कि Delsys is a powerful network, powerful library networking software was developed by, ये जो डेल्सिस सॉफ्टवेयर किसके द्वारा डेवलप किया गया था? ये डेलनेट के द्वारा डेवलप किया गया था। एक शक्तिशाली लाइब्रेरी नेटवर्किंग सॉफ्टवेयर है सॉफ्टवेयर है। तो ये आपको ध्यान रखना है, डेलसिस हो गया। दूसरा क्या है भाई? डेल डॉस। क्या नाम है भाई? डेल डोनर, डेल डॉस। अब डेल डॉस है क्या? तो ध्यान रखना, पुस्तकों का मार्क, मार्क का मतलब होता है मशीन रीडेबल कैटलॉग रिकॉर्ड बनाने के लिए ध्यान रखना, फॉर क्रिएटिंग मार्क, ठीक है ना, रिकॉर्ड्स फॉर बुक्स, बुक्स को, बुक्स का रिकॉर्ड्स बनाने के लिए जो है ये क्या है भाई? डेल डॉस का प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होता है भाई? डेल डॉस का प्रयोग होता है। फिर तीसरा होता है डेल प्लस। क्या होता है दोस्तों? Del plus. अब डेल प्लस क्या है कि डेटाबेस निर्माण और रखरखाव और OPAC online public OPEC जिसे कहते हैं अपन, OPAC का मतलब क्या हो गया? OPAC OPEC, ठीक है ना, ऑनलाइन पब्लिक एक्सेस कैटलॉग के लिए एक stand alone library management software है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, परीक्षा के अंदर पूछा जाता है कि डेल प्लस जो एक मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर है ये किसके द्वारा विकसित किया गया था? ये विकसित किया गया था DELNET के द्वारा। तो ये stand stand alone library management software है, ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कई बार परीक्षा के अंदर पूछा गया था कि भाई डेल प्लस सॉफ्टवेयर क्या है, तो ध्यान रखना डेल प्लस सॉफ्टवेयर जो एक मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर होता है जो DELNET के द्वारा जो है बनाया जाता है। For data database creation and maintenance and for OPAC online public access catalogue हो गया। फिर चौथा जो होता है वो होता है दोस्तों डेलमार्क। अब डेलमार्क क्या है? बड़े संग्रह और ग्राहकों वाले बड़े पुस्तकालयों के लिए एक लेन आधारित पुस्तकालय प्रबंधन सॉफ्टवेयर है। लेन का मतलब होता है लोकल एरिया नेटवर्क। तो ये LAN based library management software है। ये भी क्या है भाई? लाइब्रेरी मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर है, लेकिन ये किस पर है भाई? लेन बेस्ड, लेन पर आधारित है। क्या है दोस्तों? लेन पर आधारित है। For larger libraries with larger collection and clientele clientele clienteles हो गया। क्या हो गया दोस्तों? ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों, तो ये चार प्रकार के जो सॉफ्टवेयर है जो किसके द्वारा निर्मित है, ये DELNET के द्वारा निर्मित है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, <coughs> तो ये एक छोटा सा टॉपिक था DELNET। आज हमने पहली क्लास शुरू की है एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल की। तो और भी इंडिया में बहुत सारे जो है नेशनल इंफॉर्मेशन सिस्टम और नेटवर्क है, DELNET हो गया, इन्फ्लिमनेट हो गया, निकनेट हो गया, NIC हो गया, निसात हो गया, निस्केयर हो गया, इंस्टॉक हो गया, ठीक है ना भाई, बॉम्बे लाइब्रेरी नेटवर्क हो गया, अहमदाबाद लाइब्रेरी नेटवर्क हो गया। इन सभी तमाम करीबन 25 से 27 ऐसे नेशनल लाइब्रेरी नेटवर्क है इंडिया, इनको हम एक साथ जो है अगले और नेक्स्ट क्लास के अंदर और एक इम्पोर्टेंट नेटवर्क के बारे में पढ़ेंगे जिसमें परीक्षा से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। तो अभी आपने ये नेटवर्क टॉपिक पढ़ा डेलनेट। अब हम इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं ताकि आपको पता चले कि आपको ये टॉपिक कितना समझ में आया है। दोस्तों दोस्तों LIBRARY SCIENCE को समझने के लिए बाईलिंगुअल आपका ज़्यादा रहेगा और इस बार हमने पूरा कंटेंट आपको बाईलिंगुअल अपडेट कर रहे हैं ताकि आपको एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल की जो एग्जाम होगा उसमें आपको किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। तो जल्दी से पहला क्वेश्चन है, देखिए दोस्तों कि developing library network DELNET was setup with the support of विकासशील विकास विकासशील पुस्तक नेटवर्क, पुस्तकालय नेटवर्क डेलनेट जिसे कहते हैं, किसके सहयोग द्वारा स्थापित किया गया था? किसके सहयोग के द्वारा? जल्दी से आंसर बताइए आप सभी लोग। तो इसका आंसर होगा आपको निषाद और निक, ध्यान रखना। तो निषाद के द्वारा तो क्या होता है, सपोर्टेड, ध्यान रखना। कई जगह सपोर्टेड बाय या फिर कई जगह लिखा हुआ है स्पॉन्सर्ड बाय, और निक एनआईसी वर्तमान में एनआईसी के द्वारा इसको प्रमोट किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, when DELNET was established as a agency, DELNET को एजेंसी के रूप में कब स्थापित किया गया था? तो डेलनेट को स्थापित स्थापित किया गया था एजेंसी के रूप में उन्नीस सौ अट्ठासी में, 1988 में इसको स्थापित किया गया था। डेलनेट का मतलब क्या है? What is the full form of DELNET? तो वर्तमान में तो अब डेलनेट का फुल फॉर्म ध्यान रखना है, ऐसा सवाल आता है तो वर्तमान का आपको आंसर देना। वर्तमान में डेलनेट की फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? डेवलपिंग लाइब्रेरी नेटवर्क है। लेकिन ये दिल्ली लाइब्रेरी नेटवर्क है, ये ध्यान रखना है स्थापना के समय, ध्यान रखना स्थापना के समय जो है डेलनेट का क्या नाम था? At the time of establishment, ठीक है ना भाई, at the time of establishment, establishment के समय डेलनेट का नाम क्या था दोस्तों? दिल्ली लाइब्रेरी नेटवर्क था। लेकिन 2000 में 13 सितंबर सन 2000 में इसका नाम चेंज करके क्या कर दिया? डेवलपिंग लाइब्रेरी नेटवर्क कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is the headquarter of DELNET? कि डेलनेट का मुख्यालय कहाँ पर है? तो बताइए जल्दी से, डेलनेट का मुख्यालय कहाँ पर है दोस्तों? तो डेलनेट का मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली के अंदर है। बिल्कुल शानदार जवाब दे रहे हो आप सभी लोग। अगला क्वेश्चन का आंसर बताइए जल्दी से। In which year DELNET was registered? DELNET कौन से वर्ष में पंजीकृत किया गया था? ये देखिए यहाँ पर लोग कंफ्यूज होता है। देखो डेलनेट की स्थापना तो उन्नीस सौ अठासी में हुई थी, लेकिन इसका जो रजिस्ट्रेशन है, इसका पंजीकरण है, पंजीकरण कब हुआ था? उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, 1992 में इसका पंजीकरण हुआ था। फिर अगला क्वेश्चन है, who is the present director of DELNET? वो DELNET के वर्तमान निर्देशक कौन है? वर्तमान में DELNET के निर्देशक कौन है दोस्तों? तो वर्तमान में DELNET का जो डायरेक्टर है वो डायरेक्टर कौन है डॉक्टर दोस्तों? डायरेक्टर सॉरी डायरेक्टर कौन है? Present director of DELNET doctor Sangeeta Kaul है। अगला क्वेश्चन है कि under which act DELNET was registered, कि DELNET को किस अधिनियम के तहत पंजीकृत किया गया था, कौन से अधिनियम के तहत? तो ध्यान रखना पहला आंसर होगा under society registration act of 1860, 1860, registration act of 1860 के तहत इसको रजिस्ट्रेशन किया गया था। ठीक है, उसके बाद which among the following is one of the service activities of DELNET, के निम्नलिखित में से कौन DELNET की सेवाओं या गतिविधियों में से एक है? इसमें से कौन सा ऐसा पार्ट है जो DELNET से जुड़ा हुआ है? ठीक है ना भाई, चाहे इसको सर्विस को, चाहे हम एक्टिविटी को, या फिर इसको हम कह सकते हैं एनुअल कन्वेंशन भी कह सकते हैं, वार्षिक अधिवेशन। तो ये तो जुड़ा हुआ नहीं है, ये भी नहीं जुड़ा हुआ, ये भी नहीं जुड़ा हुआ है। तो ध्यान रखना DELNET से किससे जुड़ा हुआ है भाई? नेकलिन जुड़ा हुआ है। और नेकलिन क्या है दोस्तों? एनुअल कन्वेंशन है, वार्षिक सम्मेलन है, जो हर साल DELNET के द्वारा इस सम्मेलन को हमेशा आयोजित किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, when was the name change from Delhi library network to developing library network? Delhi library network का नाम कब से बदलकर डेवलपिंग लाइब्रेरी नेटवर्क कर दिया गया? कब कब गया था? तो पहले स्थापना के समय DELNET का नाम था दिल्ली लाइब्रेरी नेटवर्क उन्नीस सौ अट्ठासी के टाइम, लेकिन 13 सितंबर सन 2000 से इसका नाम क्या हो गया? दिल्ली लाइब्रेरी नेटवर्क से इसका नाम बदलकर डेवलपिंग लाइब्रेरी नेटवर्क कर दिया गया था। कितना में? डेवलपिंग लाइब्रेरी नेटवर्क कर दिया गया था। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से आपका जो ये टॉपिक है आज ये DELNET समाप्त हो जाता है दोस्तों। और आप, आपको ये क्लास कैसी लगी है एक बार ज़रूर आप हमारे इस क्लास को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, ग्रुपों में शेयर कीजिए और इस क्लास को ज़रूर लाइक कीजिए और आप कमेंट ज़रूर कीजिए। मेरा सबसे आपसे रिक्वेस्ट है कि आपका कमेंट ज़रूर कीजिए, क्योंकि मैं आपको इतना अच्छा कंटेंट दे रहा हूँ। आपका एक बार आप DELNET का नोट्स बनाइए अपने रजिस्टर में, फिर आपको जब इसका रिवीजन करोगे बहुत मज़ा आएगा पढ़ने का। ध्यान रखना आपको बहुत मज़ा आएगा पढ़ने के लिए आपको, क्योंकि यहाँ से सवाल हमेशा पूछा जाता है। तो आपको बता दूं मैं आपको कि अभी जो केवीएस के अंदर हुआ था एग्जाम, तो अभी मैं आपको नेशनल इंफॉर्मेशन सिस्टम पढ़ा रहा हूँ। तो केवीएस के अंदर इंटरनेशनल इंफॉर्मेशन सिस्टम है OCLC, OCLC से कम से कम तीस सवाल, तीन सवाल पूछे गए थे। कितने सवाल? तीन सवाल पूछे गए थे। तो इसलिए ये इंफॉर्मेशन नेटवर्क बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से एक दो सवाल हमेशा परीक्षा में से पूछा जाता है दोस्तों। तो जरूर इस क्लास को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और कम, क्योंकि आपके जो कमेंट है हमेशा मुझे मोटिवेट करता है कुछ नया करने के लिए। मैं भी समय के हिसाब से अपने कंटेंट को अपडेट करता हूँ, नई नई चीज़ें आपको देने की कोशिश करता हूँ ताकि आपको आपका समय बचा सकूँ मैं और आपको सही मार्गदर्शन दे सकूँ मैं। और इस क्लास के माध्यम से मैं ये कहना चाहता हूँ कि आने वाली जो एकलव्य मॉडल आवासीय स्कूल है और जो भी विद्यार्थी इसकी तैयारी करना चाहते हैं, आप सबसे पहले हमारा जो ऐप है, ऐप को डाउनलोड कर लीजिए जिसका नाम है ऑनलाइन स्कूल इंडिया। आप प्ले स्टोर में जाइए और ऑनलाइन स्कूल इंडिया ऐप में डाउनलोड कर लीजिए और हमारा जो ये लोगो आएगा ब्लैक कलर का, उस लोगो को आप देख लीजिएगा। और कोर्स अगर आप लेना चाहते हो, क्योंकि देखिए ये संभावित महीना अक्टूबर नवंबर में इसकी Vacancy देखने को मिल सकती है, ठीक है ना। और अगर आपको और भी कोई डाउट है, किसी प्रकार का डाउट है Vacancy को लेकर, कोई प्रकार का डाउट या कंफ्यूजन है, तो आप मुझे इस नंबर पे कॉल कर लीजिए। ये मेरे पर्सनल नंबर है, आप, आपको कभी भी मैं इस नंबर पे बात कर सकता हूँ। This is my personal number, आप कभी भी इस नंबर पे कॉल कर कर मेरे से बात कर लीजिएगा। और दूसरी बात, आपको जो पेपर वन और पेपर टू दोनों देंगे और पूरे इंडिया में पुस्तकालय विज्ञान में ऑनलाइन स्कूल इंडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें आपको जो कंटेंट है पूरा बायलिंगुअल मिलेगा। क्या मिलेगा दोस्तों? बायलिंगुअल मिलेगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में, ताकि कश्मीर से लगाकर कन्याकुमारी तक जो बच्चे हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, वो दोनों लैंग्वेज में अगर वो देंगे हम, हम दोनों, क्योंकि हमारे यहाँ पर कश्मीर से कन्याकुमारी तक बच्चे जुड़े हुए हैं, तेलंगाना में भी बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हैं, तेलंगाना स्टेट से, उड़ीसा से और छत्तीसगढ़ से, तो कहीं ना कहीं उनको थोड़ा जो है हिंदी लैंग्वेज से कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। तो हमने डिसाइड किया है कि पूरा कंटेंट आपको जो है बायलिंगुअल प्रोवाइड कराएंगे, ताकि, और यहाँ तक कि टेस्ट सीरीज भी हम बायलिंगुअल प्रोवाइड कराएंगे, ताकि आपको किसी प्रकार से कोई प्रॉब्लम जो है नहीं रहे आपको। ठीक है दोस्तों, तो अब आपको मैं बताना चाहता हूँ कि हमारा जो न्यू अपडेटेड कोर्स है, अभी हमने पूरा, क्योंकि केवीएस का जो, आ, जो पेपर आया था उस पेपर को देखकर हमने पूरे Syllabus को क्या किया भाई, अपडेट किया है। तो अपडेट जो कोर्स की विशेषता क्या है, न्यू अपडेटेड कोर्स की विशेषता ये है दोस्तों, सबसे पहले हमारा ऐप के अंदर क्या होता है दोस्तों, वीडियो होता है। वीडियो के नीचे क्या होता है दोस्तों, पीडीएफ होता है, और पीडीएफ के नीचे हमारा क्या होता है दोस्तों, टेस्ट होता है। क्या होता है दोस्तों, टेस्ट होता है। एक चीज ध्यान रखना।
अनलिमिटेड वीडियो देखो, अनलिमिटेड पीडीएफ देखो, अनलिमिटेड टेस्ट दीजिए। इससे क्या होता है, सबसे पहले पीडीएफ से आप क्या बना लीजिए, नोट्स बना लीजिए। क्या बना लीजिए भाई, नोट्स आपको बनाना है, ठीक है। और लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, एक चीज़ हमेशा क्लियर कर लेता हूँ, क्लियर कर देता हूँ आज कि जो ये ऐप के अंदर जो पीडीएफ है, ये पीडीएफ जो है डाउनलोड नहीं होगी, ध्यान रखना, कैनॉट बी डाउनलोड, इसको आप डाउनलोड नहीं कर सकते, ध्यान रखना है। और इसका प्रिंट आउट भी नहीं निकाल सकते हैं, ध्यान रखना। ये पीडीएफ जो है ये ऐप के अंदर ही खुलेगी, इसको प्रिंट आउट नहीं निकाल सकते हैं, इसलिए आपको अपने हाथों से नोट्स बनाने होंगे, हैंड रिटन नोट्स आपको खुद को बनाने होंगे। इसकी पीडीएफ को जो है आपको जो डाउनलोड या प्रिंट आउट ऑप्शन नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि हम आपके लिए, क्योंकि जैसा कि आपको पता है कि LIBRARY SCIENCE के अंदर ऐसी कोई किताब नहीं है जिसके अंदर एक ही किताब के अंदर पूरा कंटेंट मिलेगा, topic wise test, part wise test या मेगा टेस्ट, ऐसा है नहीं। तो हम भी अलग अलग दस किताबों से पूरा कंटेंट इकट्ठा करके आपको एक जगह देते हैं ताकि आपका समय बचा सके और आपको अच्छी तरीके से समझ में आ सके दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो जो भी विद्यार्थी हमसे जुड़ना चाहते हैं, एक बार आप हमारे इस नंबर पे जरूर कॉल करके आपका हर एक सवाल, डाउट, कंफ्यूजन जो भी आपको पूछना है एक बार जरूर पूछिए, उसके बाद आप डिसीजन लीजिए। दोस्तों मैं आपको फिर से कहना चाहता हूं कि जो भी विद्यार्थी जिन्होंने LIBRARIAN बनने का सपना देखा है, ठीक है ना भाई, किसी भी विद्यार्थी ने अगर LIBRARIAN बनने का सपना देखा है तो अगले जो छः महीने, नेक्स्ट सिक्स मंथ, अगले जो छः महीने जो है ये आपकी ज़िंदगी के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और एक LIBRARIAN बनने के लिए आप कॉम्प्यूटर LIBRARY SCIENCE का कंपटीशन एग्जाम अगर आपको फाइट करना है तो कम से कम आपको छः महीने पढ़ना पड़ेगा, ध्यान रखना, क्योंकि आपके Syllabus में पेपर वन भी और पेपर टू भी है। तो अगर आपको Syllabus को कंप्लीट करना है तो Syllabus को कंप्लीट करने के लिए कम से कम आपको चाहिए चार महीने, और खाली Syllabus पूरा करने से कुछ नहीं होगा, लेकिन आपको रिवीजन एंड टेस्ट के लिए कम से कम आपको दो महीने चाहिए। तो चार और दो महीने कितने हो गए, छः महीने। तो मतलब अगर आपको LIBRARIAN बनना है तो आज से कम से कम छः महीने, छः महीने तक आपको तैयारी करनी पड़ेगी, ध्यान रखना। कुछ विद्यार्थी, एक चीज़ बता रहा हूँ मैं आपको, पूरे इंडिया में Vacancy आएगी, ये 740 post आएगी। तो जैसे ही आपको पता है कि ये नियम, भर्ती नियम बन गए थे, तो समझ लीजिए जितनी post आती है ना उससे दस गुना लोग तैयारी में जुट जाते हैं। तो ध्यान रखना, 700 post का दस गुना आठ हज़ार लोग ऑल ओवर इंडिया में तैयारी में जो है जुट गए हैं, तैयारी करना शुरू कर दिए हैं। तो कुछ लोग सोचते हैं कि हम Vacancy आने के बाद तैयारी करेंगे, तो Vacancy आने के बाद सिर्फ आपको चार महीने ही मिलेंगे। तो चार महीने में सिर्फ आपका Syllabus पूरा होगा, आपका जो रिवीजन और टेस्ट कभी नहीं दे पाओगे। और लाइब्रेरी लाइब्रेरी LIBRARIAN बनने के लिए Syllabus पूरा करने के साथ साथ टेस्ट और रिवीजन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि LIBRARY SCIENCE जो है एक टेक्निकल सब्जेक्ट है दोस्तों। और लास्ट में मैं आपको यही कहना चाहता हूं कि आपके छः महीने की तैयारी ही आपके सपने को साकार कर सकती है। कोई सोचता है कि मैं दो महीने में और तीन महीने में या चार महीने में मैं LIBRARIAN बन जाऊंगा, तो मुझे लगता है कि उसके दिमाग में एक बहुत बड़ी गलतफहमी है। बहुत जागरूक हो चुके हैं LIBRARY SCIENCE में, दिनों दिन बहुत ज़्यादा कंपटीशन लेवल बढ़ रहा है। तो अंत में मैं यही कहना चाहता हूँ, मैं छः अभी से तैयारी करने के लिए क्यों कह रहा हूँ दोस्तों, कि आने वाले समय में, और किसी महान विद्वान ने कहा, किसी महान विद्वान ने कहा था कि समय और परिस्थितियां एक जैसी नहीं रहती हैं, कब क्या हो सकता है कुछ पता नहीं चलता दोस्तों। आपदा और विपदा हमेशा बिना सूचना के आती हैं। तो अगर आप सही समय, अभी, अभी आपका सही समय चल रहा है, वर्तमान अगर आपका सही, वर्तमान अगर आपका सही चल रहा है, तो आप अभी से तैयारी कर लीजिए। एक बार प्रॉपर पांच रजिस्टर में नोट्स बना लीजिए ताकि आपको अच्छा सा रिवीजन हो सके और अच्छा सा टेस्ट हो सके, क्योंकि अगले जो छः महीने हैं दोस्तों आपकी ज़िंदगी बना भी सकते हैं और आपकी ज़िंदगी बिगाड़ भी सकते हैं, क्योंकि एक जैसा समय और एक जैसी परिस्थिति कभी नहीं होती है। कब समय चेंज होता है, कब परिस्थितियाँ बदलती है, किसी को नहीं पता है। अगर आपका अभी समय सही चल रहा है तो अभी से आप तैयारी में लग जाइए, ताकि अगर एग्जाम से पहले कुछ आपके साथ अनहोनी या कुछ भी हो सकता है, ईश्वर से, ईश्वर से प्रार्थना करूं भाई कुछ नहीं हो आपके, लेकिन समय का कोई भरोसा नहीं है, तो उस समय अगर मान लो दस पंद्रह दिन डिस्टर्ब भी हो जाते हैं, तो अगर आप प्रॉपर, अगर आपके पास नोट्स होंगे, प्रॉपर आपके पांच रजिस्टर में लिखे हुए होंगे, तो आपको जल्दी जल्दी रिवीजन करने में आसानी रहेगी। ठीक है दोस्तों, मैं एक चीज़ लास्ट में जाते हुए यही कहना चाहता हूँ कि हमारा मार्गदर्शन आपकी मेहनत यही रहेगी, हमारा मार्गदर्शन है और मेहनत तो आपकी रहेगी, और इसी के साथ आपकी जीत होगी दोस्तों। Thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद। इस क्लास को पूरे देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी तरीके की और क्लास देखने के लिए यहाँ पर आप क्लिक करें। जो विद्यार्थी टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़ पाए हैं, उन टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, वहां से आप जुड़ सकते हैं। और हमारे OSI फैमिली से जुड़ने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि भविष्य में और अच्छी से अच्छी क्लास आपको मिल सके।